Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट करने वाले हैं आज हम एक नया टॉपिक जिसमें पाइगोत Piaget, Vygotsky और Kohlberg के सिद्धांतों की हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर चल रही है क्या बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, चाइल्ड पेडागॉजी। ओके, तो अपने अपने नोट्स निकाल लीजिए और हम करने वाले हैं इसके कुछ बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट और मज़ेदार कंसेप्ट। तो एक एक करके हम यहाँ पर साइकोलॉजी साइकोलॉजिस्ट उठाएँगे और उनके बारे में थोड़ी थोड़ी बातें करेंगे जो कि इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जीन Piaget की। ओके, तो आप जानते हैं Piaget के बारे में। स्पेलिंग पे ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि मेरा उद्देश्य यहाँ पर आपको तेज़ी से कराना है, तो स्पेलिंग में बहुत तोड़फोड़ होगी। तो Piaget की मैं बात कर रहा हूँ, तो Piaget जो है किसकी बात करते हैं? Piaget जो है कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी यानी कि संज्ञानात्मक विकास की बात करते हैं। तो किस थ्योरी की बात करते हैं? Cognitive development theory, development theory यानी कि संज्ञानात्मक विकास की बात करते हैं कि बच्चा जो है संज्ञान से सीखता है, मतलब बच्चा जो है खुद की एक्ट करता है, प्रायोगिक तरीके से काम करता है, उसके बाद जो उसे समझ में आता है उसके हिसाब से बच्चा सीखता है। मतलब इसी को बोलते हैं और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, इसी को बोलते हैं intellectual development. Okay, intellectual development, intellectual development का मतलब होता है बच्चा खुद से समझ को विकसित करता है, बच्चा खुद ही जो है अपने ज्ञान विज्ञान को, मेमोरी चेन्स को डेवलप करता है और खुद से अपनी जो समझ को विकसित करता है। तो क्या बताया मैंने? मैंने कहा कि जीन Piaget ने कहा है कि बच्चा जो है कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी के हिसाब से सीखता है, संज्ञानात्मक विकास के हिसाब से सीखता है और बच्चा जो है खुद में समझ डेवलप करता है, इसको बोलते हैं इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, इसको बोलते हैं इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट। चलिए अब देखिए क्या कहा गया इसकी थ्योरी के हिसाब से बच्चे को जो है एक्टिव कंस्ट्रक्टर कहा है। क्या कहा है जीन Piaget ने? बच्चे को कहा है एक्टिव कंस्ट्रक्टर। ये क्वेश्चन की फॉर्म में आ जाते हैं। तो बच्चे को क्या कहा है? Active constructor. Okay, active constructor मतलब सक्रिय निर्माता। सक्रिय निर्माता किस चीज का सक्रिय निर्माता? नॉलेज का सक्रिय निर्माता, मतलब बच्चा खुद ही जो होता है नॉलेज को निर्मात करता है और अपने संज्ञान के आधार पे वो ज्ञान को बढ़ाता है, नॉलेज को निर्मा निर्माण करता है, इसलिए बच्चे को सक्रिय निर्माता कहा है। और बच्चे को किस टर्म से सुशोभित किया जीन Piaget साहब ने? इन्होंने उसको कहा नन्हे वैज्ञानिक। ओके, नन्हे वैज्ञानिक कहा। क्यों क्यों करा? क्योंकि जो वैज्ञानिक एक्टिविटीज़ होती हैं बच्चों के अंदर वो क्या करते हैं? एक्सप्लोर करते हैं। क्या करते हैं? एक्सप्लोर करते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आप एक छोटे बच्चे को कोई पेन दे दो तो सबसे पहले क्या करता है? पेन को टुकड़े टुकड़े में टुकड़े टुकड़े में बांट देता है। तो एक तरीके से बच्चों के अंदर नेचुरली फॉर्म से एक्सप्लोरेशन की एबिलिटी हुआ करती है, इसलिए इसको नन्हे वैज्ञानिक कहते हैं। और बच्चे फिर एक्सप्लोर करने के बाद किस चीज़ का निर्माण करते हैं? समझ का निर्माण करते हैं। ओके, समझ का निर्माण करते हैं, ठीक है ना, समझ का निर्माण करते हैं। ओके, तो ये समझ का निर्माण करते हैं। अभी समझ के निर्माण से संबंधित हम बताएंगे कि कुछ मतलब एक फ्रेम डिसाइड कर लेते हैं कि ऐसा होगा तो ऐसा होगा। ओके, उसको स्कीमा बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? स्कीमा। तो ये भी अभी बात आएगी, स्कीमा की बात आएगी तो उसको करेंगे अभी थोड़ी देर में। चलिए <clears throat> अगला बात देखिए। अब अ, अगली इसके बाद मैंने बता दिया कि बच्चे जो होते हैं नन्हे वैज्ञानिक होते हैं और समझवाद का, समझ का निर्माण करते हैं। ओके, रचनावाद, रचनावाद होते हैं। रचनावाद को सपोर्ट करने के, देखिए रचनावाद की जो बात कर रहा था मैं वो ये है कि जो जीन Piaget हैं वो रचनावाद को सपोर्ट करते हैं और एक्सप्लेन भी करते हैं। रचनावाद मतलब कंस्ट्रक्टिविज्म। ओके, रचनावाद। तो ये सवाल अगर आता है कि जीन Piaget क्या रचनावाद में इनका थोड़ा बहुत योगदान है, बिल्कुल सही बात है। ये रचनावाद यानी कंस्ट्रक्टिविज्म। ओके, इंग्लिश के वर्ड थोड़े से डिफिकल्ट होते ही हैं, कंस्ट्रक्टिविज्म, क्योंकि हिंदी में बेहतर समझ में आता है। तो ये कंस्ट्रक्टिविज्म को एक्सप्लेन करते हैं जीन Piaget, उसको सपोर्ट भी करते हैं। ओके, इसको एक्सप्लेन भी करते हैं, मगर इनका जो एक कंस्ट्रक्टिविज्म है वो कंस्ट्रक्टिविज्म किस तरीके का है? इनका कंस्ट्रक्टिविज्म जो है वो है तार्किक कंस्ट्रक्टिविज्म, मतलब कि रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म है। ओके, तो ये कंस्ट्रक्टिविज्म के सारे हिस्से को नहीं करते हैं, जो रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म होता है तो उसको ये सपोर्ट करते हैं कि ऐसा होगा तो ऐसा होगा, मतलब जिसमें भी, मतलब इसमें भी क्या है, साइंस इन्वॉल्व है एक तरीके से। मतलब रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म का मतलब है कि जैसे आपको कोई कुछ, कुछ चीज़ों को लेकर के आपके अलग-अलग तर्क हुआ करते हैं, आप उनको वैज्ञानिक तर्क समझते हैं, तो उसके हिसाब से आप अपना कंस्ट्रक्टिविज्म, अपनी कुछ थ्योरीज बना लेते हो। तो इसी तरीके की कुछ बात यहाँ पर जीन Piaget साहब थे, ये रचनावाद को सपोर्ट तो करते थे, मगर किस तरीके का रचनावाद जो थोड़ा सा तार्किक हुआ करता था, इसको हम रेडि-, रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म कहते हैं। ओके, then इसके बाद क्या कहते हैं ये टीचर के बारे में क्या कहते हैं? टीचर को ये कहते हैं सुविधादाता। ओके, टीचर को ये क्या बोलते हैं कि टीचर जो है सुविधादाता यानी फैसिलिटेटर है। ओके, तो टीचर को यहाँ पर इन्होंने बोला सुविधादाता। ओके, कि टीचर जो है फैसिलिटेटर है। अब देखिए हम बात कर रहे थे, अभी स्कीमा की बात आ गई। हमने बताया ना अभी कि जो जीन Piaget हैं वो कहते हैं कि बच्चा जो होता है एक तरीके के अपने अंदर मेमोरी के कुछ पैकेट्स टाइप के डेवलप करता है, तो उसको ये क्या नाम दे दिया गया, schema, S C H E M A. Okay, S C H E M A. तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं मेंटल स्ट्रक्चर, इसको बोलते हैं मेंटल स्ट्रक्चर। ओके, जैसे कि मेंटल स्ट्रक्चर ये है कि जैसे मान लो आपने पहली बार आपको कोई चोट लग गई या कोई गर्म चीज़ छू ली तो आपने जल गए। ओके, तो ये एक मेंटल स्ट्रक्चर आपने फ्रेम कर लिया मन में कि भाई कुछ छुएंगे इस टाइप का तो जल जाएंगे, तो ये मेंटल स्ट्रक्चर कहलाता है, ठीक है ना। तो क्या होता है, बच्चा जो होता है पहले जब पैदा होता है, हम्म, तो <clears throat> जो बच्चा जो पैदा होता है वो अपने धीरे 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 मेंटल कॉन्फ़िगरेशन करता है और चौदह से लेकर के पंद्रह साल तक आने तक उसके सारे के सारे स्कीमा जो होते हैं वो सेट हो जाते हैं, ठीक है। चौदह से पंद्रह साल तक आने में सारे के सारे जो स्कीमाज होते हैं, जो मेंटल स्ट्रक्चर होते हैं वो सेट हो जाते हैं। तो इसको बोलते हैं child born with mental, mental Mental configure structure which develops any attain maximum growth at the age of the 14 और 15 इयर्स। देखो भाई, मतलब क्या रहता है, एक जो चाइल्ड होता है, चाइल्ड जो होता है अब जब बॉर्न होता है वो कुछ मेंटल स्ट्रक्चर्स के साथ, कुछ mental config cognitive structure, sorry mental cognitive structure को बात मैं कहूँगा यहाँ पे, तो मेंटल कॉग्निटिव स्ट्रक्चर के साथ बच्चा जो होता है वो पैदा होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए दो चार मेंटल स्कीमास तो भगवान ने ही दिए होते हैं, जैसे एग्जाम्पल सकिंग, मतलब कि चूसना। जब बच्चा जो होता है पैदा होता है तो सबसे पहले वो माँ का दूध पीता है, तो भाई उसको आके कोई ट्रेनिंग तो देनी नहीं पड़ती है, है ना। तो मतलब ऑलरेडी उसके अंदर जो है स्कीमा डेवलप हो रखा है, किसका, चूसने का, चूसने को सकिंग बोलते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर हुआ करता है उसके अंदर ऑलरेडी सेट हुआ करता है, विच डेवलप्स, और अब इसके बाद जो होते हैं अलग अलग स्ट्रक्चर उसके अंदर डेवलप हो जाते हैं, ठीक है ना। अलग अलग वो कुछ मन में मतलब सेट कर लेता है, स्कीमाज बोलते हैं इनको। अब इनको क्या बोला जाए, इनका नाम ही स्कीमाज है, तो आप भी बोलो इसको, स्कीमाज सेट कर लेते हैं। और ये कब तक डेवलप होते हैं भाई साहब, ये पंद्रह की एज तक लगभग लगभग पूर्ण रूप से विकसित हो जाते हैं। मतलब बच्चे को जो है पंद्रह की एज तक पूरा पूरे मेंटल स्ट्रक्चर्स जितने टाइप के होते हैं लगभग लगभग उनका ज्ञान हो जाता है। ओके, अब भाई साहब Piaget एक बहुत चीज़ का सपोर्ट करते थे। Piaget जो है हेरिडिटी का बड़ा ज़बरदस्त सपोर्ट करते थे। मतलब हेरिडिटी क्या है, तार्किक, मतलब कि जो आपके अनुवांशिकी से आई जा चुकी है, तो ही जो Piaget हैं, ओके, Piaget जो है वो हेरिडिटी का बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते थे, ठीक है ना। हेरिडिटी का, हेरिडिटी का सपोर्ट करते थे कि आपके मतलब जो वंशावली है, वो जो आपके वंशानुगत चीज़ें आ रही हैं उनका आपके जीवन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, और वाकई में पड़ता भी है, ठीक है ना। तो मतलब देखा जाए तो Piaget को मैं अपनी नज़र में समझता हूँ एक इस तरीके के मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजिस्ट थे जो पूरे के पूरे तार्किक रूप से साइंटिफिक मूल्यों को साथ में लेकर के चलते थे, ठीक है ना। अभी आपको कुछ मनोवैज्ञानिक मिलेंगे जो हेरिडिटी को मानेंगे ही नहीं, वो बोलेंगे भाई पूरा का पूरा समाजवाद का फर्क पड़ता है, ठीक है ना। अभी आ रहे हैं वाइगोत्स्की साहब, वो पूरे सामाजिक सामाजिक बातें करी उन्होंने कि मतलब आपकी हेरिडिटी कैसी भी हो पहला असर आपके ऊपर समाजवाद का होगा, मगर नहीं, Piaget कहते थे कि हेरिडिटी का असर जो होगा समाजवाद से बहुत ज़्यादा ऊपर होगा। तो Piaget जो है हेरिडिटी को बहुत ज़्यादा तवज्जो देते थे, बहुत ज़्यादा उसको एम्फेसाइज करते थे हेरिडिटी में। चलिए अब बात करते हैं, <coughs> लास्ट बात कर लेते हैं। विकास के चार तत्व बताए थे किसने, जीन Piaget साहब ने विकास के चार तत्व बताए थे। ओके, एम ई एस ई याद रखिएगा, इनके जो नाम है आप इसको याद रखिएगा, एम ई एस ई है ना। हाँ, तो <clears throat> एम ई एस ई, तो इसमें एम को मतलब बोलते हैं, एम को बोलते हैं मैचुरेशन, समझ गए ना, मैचुरेशन, मैचुरेशन, ये चार तत्व थे। मैचुरेशन मतलब कि परिपक्वता, विकास के लिए परिपक्वता बहुत जरूरी है। मतलब आप विकास के लिए बिना परिपक्वता के आप विकास नहीं करा सकते हो, बुद्धि का विकास कह लो या ज्ञान का विकास जो है बिना परिपक्वता के नहीं करा सकते हो। अब हर एक पढ़ने की एज एक परिपक्वता की एज हुआ करती है। जैसे बच्चा जो होता है आपके पहली क्लास में तो उसको बारहवीं क्लास का मैथ्स नहीं पढ़ा सकते हो, तो उसके परिपक्वता की एज हुआ करती है। दूसरा है एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव। ओके, सीखने का दूसरा तरीका क्या है? अनुभव। बच्चे जो है अनुभव से सीखते हैं, बहुत ज़्यादा इस बात की थी। इसके बाद उन्होंने सबसे पहली बात क्या बताई? मैचुरेशन यानी कि परिपक्वता होनी चाहिए। तो उसके बाद क्या था? एक्सपीरियंस यानी कि इसे हिंदी में अनुभव बोलते हैं। तीसरी बात क्या करी उन्होंने? इन्होंने कही सोशल इंटरेक्शन यानी कि सामाजिक अंतःक्रिया। ओके, तो बच्चा जो होता है सोशल इंटरेक्शन यानी कि सामाजिक अंतःक्रिया से भी सीखता है। ओके, और इसके बाद है विकास के बाद चौथा जो कदम था, इसका चौथा जो चौथा तत्व था ये था साम्यावस्था यानी कि इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम मतलब तालमेल बिठालना, इक्विलिब्रियम, ओके, तालमेल बिठालना। तो अभी मैं ज़्यादा थ्योरी इसके बारे में डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि हमारा ऑब्जेक्टिव जो है इसका एग्जाम के लिए है। तो इसको साम्यावस्था बोलते हैं, इसको बोलते हैं बैलेंस की स्थिति। तो ये विकास के चार तत्व बताए जीन Piaget साहब ने कि विकास जो इन चार तत्वों पर निर्भर करता है, मैचुरेशन, अनुभव, सोशल इंटरेक्शन। सोशल इंटरेक्शन को बोलते हैं सामाजिक अंतःक्रिया, सामाजिक अंतःक्रिया। और लास्ट वाला क्या है? साम्यावस्था। तो ये हो गया अपना क्या? बैलेंस की स्थिति। तो जीन Piaget साहब एक बहुत ही महान टाइप के वैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक मेरी समझ में। अब चलिए अगले मनोवैज्ञानिक की तरफ पढ़ते हैं, वाइगोत्स्की। नाम से स्पष्ट हो रहा है, वाइगोत्स्की, वाइगोत्स्की। ओके, तो कहाँ के हैं ये? रशियन मनोवैज्ञानिक है, रशियन साइकोलॉजिस्ट हैं। ओके, रशिया से पधारे ये। चलिए आगे बात करते हैं। तो इन्होंने किस चीज़ की बात करी? इन्होंने कही सामाजिक कंस्ट्रक्टिविस्ट, मतलब सामाजिक रचनावादी थे। मतलब इन्होंने सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी दी थी, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट। ओके, इसको बोलते हैं हिंदी में सामाजिक रचनावाद, सामाजिक रचनावाद। मतलब भाई साहब देखो वहां पर तार्किक कंस्ट्रक्टिविस्ट की, तार्किक, तार्किक की बात करिए वहां पे। ओके, रेशनल थे वे, कौन थे? जीन Piaget की बात मैंने करी थी, रेशनल कंस्ट्रक्टिविस्ट थे। रचनावाद का वो भी सपोर्ट करते थे, मगर वो सामाजिक रचनावाद का सपोर्ट नहीं करते थे, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट की बात करते थे। ओके, अब ये क्या कहते थे, ये किसकी बात करते थे कि जो बच्चे का विकास होता है दो चीज़ों की वजह, सोशियो कल्चर थ्योरी दी इन्होंने, है ना, सोशियो कल्चर एस्पेक्ट। तो उन्होंने बच्चे की बात कही कि सोशियो कल्चर एस्पेक्ट, इन्होंने सोशियो कल्चर के एस्पेक्ट यानी कि एरियाज पे काम किया। इन्होंने ये कहा कि जो बच्चे का विकास होता है वो उसके सोशियो कल्चर एस्पेक्ट पर निर्भर करता है। मतलब दूसरी चीज़ सोशल मतलब उसका समाज कैसा है, ओके, समाज, और दूसरा क्या है उस कल्चर यानी कि उसकी संस्कृति कैसी है। मतलब बच्चे का वाक्य विकास उसके समाज और संस्कृति पर निर्भर करता है। ओके, समाज कैसा है, संस्कृति कैसा है। इन्होंने बाकी चीज़ों पे तवज्जो ना दी, ना इन्होंने हेरिडिटी को बताया, ना इन्होंने उम्र को बताया, ना किसी चीज़ को बताया। ओके, इन्होंने सोशल और कल्चरल प्रभाव की बात करी। मतलब इन्होंने कहा कि बच्चे की उम्र से कोई मतलब नहीं है। ओके, अगर आप एक छः साल के बच्चे को ज्ञानी लोगों के बीच में रख दोगे, अगर वो 20 साल के ज्ञानी लोगों के बीच में रख दोगे तो वो इसी तरीके से सोचने लग जाएगा। और हालाँकि बात सही भी है कि ज्ञानी लोगों के बीच में इंसान जिस संगत में आता है तो उस चीज़ तरीके की चीज़ें सोचने लगता है। ये बात सही है कि आप जिस तरीके के लोगों के बीच में रहोगे उस तरीके की चीज़ें सोचते हो। तो इस चीज़ को किसने सपोर्ट किया? इस चीज़ को सपोर्ट किया था वाइगोत्स्की ने। उन्होंने कहा कि भाई उम्र तो महज एक नंबर है, ज्ञान के लिए आपको संगत करनी पड़ेगी, मतलब सोशल और कल्चरल ग्रुप का जो है आपके मन पे असर पड़ता है, ठीक है ना। अब देखिए इनकी जो थ्योरी है उसकी थ्योरी को बोलते हैं हम एस सी एल, यानी कि ओके इसको बोलते हैं सोशियो कल्चर। इनकी थ्योरी है सोशियो कल्चरल अप्रोच। पहले थ्योरी का नाम लिख देता हूँ मैं। इन्होंने जो थ्योरी दी है, थ्योरी क्या है भाई साहब इनकी? इनकी थ्योरी का नाम है socio cultural socio cultural approach. इनकी जो थ्योरी है उसका नाम है socio cultural approach. Okay, socio cultural approach. इसमें महत्वपूर्ण तीन बातें बात कही हैं, जिसका नाम है, जिसको हम कोड वर्ड में पढ़ते हैं एस सी एल, याद रखिएगा। वाइगोत्स्की मतलब, अरे भैया मैंने एस एल सी लिख दिया, एस सी एल, हालांकि फर्क नहीं पड़ता है। वाइगोत्स्की की बात कही है एस सी एल। ओके, तो एस सी एल के में पहला एस का मतलब क्या है? एस का मतलब है सोशल इंटरेक्शन। ओके, एस का मतलब क्या है? सोशल इंटरेक्शन, मतलब कि सामाजिक अंतःक्रिया। इंटरेक्शन यानी कि सामाजिक अंतःक्रिया की बात करिए। दूसरे नंबर में किसकी बात करिए भाई साहब? लैंग्वेज की। Okay, language, L A N G U A G, language की बात करिए। और तीसरी बात करिए किसकी? कल्चर की। तो बड़ा ही आसान है समझ में आना कि ये तीनों से मिल करके जो होता है बच्चे का विकास हुआ करता है। ये देखिए, ये विकास का एरिया बच्चे का। ओके, सोशल इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, और सोशल इंटरेक्शन करने के लिए बच्चा जो है एक दूसरे से बातचीत करेगा, सोशली दूसरे के हाव भाव देखेगा, उनको काम करते देखेगा, सीखेगा। विचारों के आदान प्रदान के लिए किसकी ज़रूरत है? लैंग्वेज की। और कल्चर मतलब जिस संस्कृति में, जिस समाज में आप रहते हो वो ज़रूरी है। तो भाई देखिए, सोशल इंटरेक्शन मतलब लोगों के साथ जा करके आप मिलोगे तभी तो आप बातचीत करोगे ना, तो इंटरेक्शन भी ज़रूरी है। लैंग्वेज मतलब उन विचारों के आदान प्रदान की कोई ना कोई भाषा होनी चाहिए, तो वो लैंग्वेज हो गई। और कल्चर मतलब आपके आसपास का माहौल, किस संस्कृति में आप रह रहे हो, इस बात पे निर्भर करेगा। तो इसको बोलते हैं एस सी एल का सिद्धांत। क्या बोलते हैं इसको? एस सी एल का सिद्धांत, जहां एस का मतलब है सोशल इंटरेक्शन, सी का मतलब है कल्चर और एल का मतलब है लैंग्वेज। अब बात कर लेते हैं भाई साहब लैंग्वेज को क्या बताया वाइगोत्स्की ने। वाइगोत्स्की ने लैंग्वेज के बारे में बड़ी प्यारी बात करी, कहा कि लैंग्वेज केवल एक टूल है, और वाकई में लैंग्वेज एक टूल है, अपने विचार को दूसरे तक पहुंचाने का माध्यम है, है ना। अगर लैंग्वेज टूल है तो टूल अलग अलग औजार कई तरीके के बनाए जा सकते हैं वाकई में, तो लैंग्वेज को यहाँ पर टूल बताया। ओके ओके, देखिए यहाँ पर थोड़ी सी बात मैं कर लेना चाहूँगा। लैंग्वेज की बात तो मैंने कर दी है, कल्चर आप जानते ही है। सोशल इंटरेक्शन का क्या महत्व है, सोशल इंटरेक्शन की थोड़ी बहुत हम बात कर लेते हैं। एस का मतलब होता है सोशल इंटरेक्शन। ओके, एस का मतलब होता है सोशल इंटरेक्शन। अब सोशल इंटरेक्शन के बारे में थोड़ी सी बात आपको बता देते हैं। सोशल इंटरेक्शन का मतलब होता है सामाजिक अंतरक्रिया, हिंदी में।
सामाजिक अंतःक्रिया। देखो सामाजिक अंतःक्रिया क्यों जरूरी है? वाकई में सामाजिक अंतःक्रिया बहुत जरूरी है। हम कभी ना कभी किसी, हर किसी को देख करके अपन सीखते हैं। हमारे भी कोई गुरु हैं, हम अपने गुरु को फॉलो करते हैं, हमारे अपने दोस्त हैं जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, यकीनन हम बताएं या ना बताएं हम उनको फॉलो करते हैं। ओके, तो सोशल इंटरेक्शन में क्या-क्या बातें आ जाती हैं? ग्रुप लर्निंग। ओके, मतलब ये मॉडर्न स्कूल के हिसाब से जो वाइगोत्स्की की थ्योरी सपोर्ट करती है वो क्या कहते हैं कि भाई साहब ग्रुप लर्निंग कराओ। क्या कराओ? ग्रुप लर्निंग। ग्रुप लर्निंग मतलब कि साथ में बैठाल करके बच्चों को बचाओ, बच्चे बच्चे से सीखते हैं। दूसरा पीयर लर्निंग कराओ, पीयर लर्निंग। ओके, मतलब मैं तुझे बताऊं तू मुझे बता, इस तरीके की लर्निंग। मुझे आता है ये मैं तुम्हें सिखा दूं, तुम्हें आता है वो मैं ये सिखा दूं। एंड असिस्टेंस, टीचर को किसका बात, टीचर को बताया था असिस्टेंस। टीचर को क्या बताया था? असिस्टेंस। क्योंकि टीचर जो होता है वो भी सोशल लर्निंग का, सोशल इंटरेक्शन का एक बहुत महत्वपूर्ण कारक है। ओके, टीचर जो है सोशल इंटरेक्शन का बहुत महत्वपूर्ण कारक है, इसलिए यहाँ पर असिस्टेंट के तौर पे टीचर को यहाँ पे प्रस्तुत किया गया है कि टीचर जो है वो क्या करेगा, बच्चों को असिस्ट करेगा, जो क्लास को है असिस्ट करेगा, नज़र बनाए रखेगा। हम्म, तो ये क्या है? असिस्टेंस। तो टीचर के लिए असिस्टेंस लर्निंग की बात करी थी और यहाँ पे असिस्टेंस क्या आएगा? टीचर या कोच जो भी होगा, असिस्टेंस लर्निंग। ये हो गई भाई टीचर की बात। ओके, तो लैंग्वेज के बारे में तो बात कर दी मैंने, है ना। लैंग्वेज क्या होती है? लैंग्वेज एक टूल होती है, और लैंग्वेज कहाँ से आती है, है ना। <clears throat> Language के विकास की बात करेंगे। लैंग्वेज के विकास की बात करेंगे तो कह रहा भाषा का जो विकास है सामाजिक अंतःक्रिया से आता है। मतलब जो लैंग्वेज का डेवलपमेंट होता है वो पूरा का पूरा इन्होंने क्या बताया कि वो सोशल इंटरेक्शन पर डेवलप करता है। ओके, भाषा का विकास जो है वो सोशल इंटरेक्शन पर डेवलप करता है। और देख के सोचा जाए तो लैंग्वेज का विकास सही बात है भाई, जब हम बाहर बातें करेंगे तो लोग हमसे अलग-अलग नए शब्द देंगे और नए शब्द देंगे तो हमारी भाषा में वे शब्द जुड़ते जाएंगे, तो हमारी लैंग्वेज का क्या होगा, विकास होगा। आप घर के अंदर बैठे रहो, दस शब्द आपको आते हैं, ना बोलो ना सुनो। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आजकल टेक्नोलॉजी आ चुकी है तो उसको यदि हटा करके उस समय के हिसाब से सोचा जाए, सोचा जाए, क्योंकि उस समय तो कोई विशेष टेक्नोलॉजी थी नहीं, तो उस समय के हिसाब से यदि सोचा जाए तो सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट भाषा को करने के लिए क्या है, सामाजिक अंतःक्रिया ही है। मतलब सामाजिक अंतःक्रिया जो है वो लैंग्वेज को डेवलप करने के लिए बहुत काम में काम की चीज़ है। भाषा का विकास सामाजिक अंतःक्रिया से होता है और लैंग्वेज जो है सबसे बड़ा औजार है। ओके, अब देखिए उम्र के आधार पे ये वाइगोत्स्की ने लैंग्वेज का वर्गीकरण किया उम्र के आधार पे। ओके, उम्र के आधार पे देखिए वर्गीकरण किया। सबसे पहली लैंग्वेज उन्होंने बोली social language. Okay, social language, तो भैया सोशल लैंग्वेज मतलब सामाजिक भाषा। तो जब बच्चा दो साल का या तीन साल का होता है तो देखिए कुछ शब्द बोलता है, पापा, मम्मा, पानी, मम्मम। तो भैया ये खुद में उतने ही कुछ उसके शब्द का समूह है। ओके, दो साल तक ये बोलता है, इसको बोलते हैं सोशल लैंग्वेज। क्या बोलते हैं इसको? Social language. उसके बाद एक बड़ी विलक्षण सी एज आती है जिसको अपन प्राइवेट स्पीच बोलते हैं, और बच्चा जो है खुद से बात करता है, ईगोसेंट्रिक अवस्था में पहुंच जाता है। ओके, प्राइवेट स्पीच।
प्राइवेट स्पीच, ये बच्चे जिनके यहाँ हैं उन्होंने आपने करते देखा होगा बच्चों को, बच्चे खिलौने तोड़ देते हैं। इसके बाद क्या कहते हैं, अब मैं इसको ऐसे जोड़ूंगा, अब मैं इसको यहाँ लगाऊंगा और ये कार चलेगी, ऐसे। तो आपने इस तरीके की देखा होगा, तो इसको बोलते हैं भाई साहब निज वाक्य, प्राइवेट स्पीच जो होती है। ओके, तो सबसे पहले सोशल लैंग्वेज आपने देख लिया, दो साल तक चलती है। फिर इसके बाद बच्चे खिलौना खेलने की अवस्था में जब आ जाते हैं, ओके, देखिए शैशव अवस्था रहती है, पहले तो बच्चे तो खैर कुछ बोलते ही नहीं, खेलते ही छोड़ दो, है ना। तो फिर प्राइवेट स्पीच की अवस्था आ जाती है, तो बच्चे जो है खुद से बात करते हैं। ओके, खुद से बात करते हैं। यहाँ पे खुद से बात करना मतलब कि खुद से बात करना तो मैंने बता दिया ना आपको, खिलौना तोड़ देंगे और फिर अपने बाप से बात करेंगे कि अपने से लेट जाएंगे, बोलेंगे आज मैं शाम को यहाँ जाऊंगी मम्मी के साथ, फिर मैं ये खरीदूंगी, फिर मैं वो खाऊंगी, ये पीऊंगी। तो इस तरीके से बात करते हैं। तो खुद से बात करते हैं तो ये दायरा जो शुरू होता है ये कब से शुरू होता है, ये तीन साल से शुरू होता है। ओके, ये तीन साल से शुरू हो जाता है। बच्चे जो होते हैं खुद पर केंद्रित हो जाते हैं और इसको जो Piaget ने बताया था, जीन Piaget ने, इसी को अहम केंद्रित अवस्था बताई थी। ओके, इसी को ईगोसेंट्रिक स्टेज बताई थी। जीन Piaget का जो भाव था ईगोसेंट्रिक स्टेज का, वो यही था। इसको अहम केंद्रित अवस्था बोला करते हैं। ओके, और ये तीन साल से शुरू हो जाती है। ओके, और ये किस में आती है, जीन Piaget की कौन सी स्टेट थी, ये जो थी दूसरी स्टेट जो थी प्री ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है ना। दूसरी जो स्टेट थी वो कौन सी थी, प्री ऑपरेशनल स्टेज में आती है। यही बात पे कमेंट करिए कि जीन Piaget की टोटल कितनी स्टेट है और कौन कौन सी स्टेट है। तो ये जो एगोसेंट्रिक अवस्था है, ओके, अहम केंद्रित अवस्था है, ये किस में आती है, ये प्री ऑपरेशनल स्टेज में आती है, प्री ऑपरेशनल स्टेज में आती है। ओके, आपको यही बताना है कि टोटल कितनी अवस्थाएं हैं और सबसे लास्ट वाली अवस्थाएं कितने हैं। चलिए, तो बच्चा होता है पहले ही बोला दो साल तक का, दो के बाद कितने साल तक से भाई साहब, तीन साल से, तीन साल से लेके सात साल तक बच्चा जो है अहम केंद्रित होता है, खुद से बातें करता है। Then इसके बाद जो होता है बच्चा जो होता है साइलेंट इनर स्पीच हो जाता है। ओके, साइलेंट इनर स्पीच। फिर इसके बाद बच्चा जो है मुंह से बाहर बातें नहीं निकालता है, फिर वो साइलेंट इनर स्पीच हो जाता है, फिर अंदर ही अंदर वो मन में बात करता है। ओके, मतलब मतलब समझदार हो जाता है एक तरीके से, वो मुंह से बात नहीं करता है, फिर वो अंदर ही अंदर जो है जो चीज़ें उसको बोलता है वो चीज़ों को सोचता है कि मैं कार का पैर ऐसे फिट करूंगा, कार के चक्के ऐसे फिट करूंगा तो ये चलने लगेगी, ओके अब मुझे बैटरी लगाना चाहिए। मतलब वो बोलेगा नहीं, वो अंदर ही अंदर मन में बात करेगा। तो ये जो स्टेज होती है ये कब से शुरू होती है, ये होती है सात वर्ष से ये स्टेज जो होती है शुरू हो जाती है और इसको बोलते हैं साइलेंट इनर स्पीच। ठीक है, चलिए तो इस तरीके से <clears throat> ठीक है ना, ये हो गई आपकी बात किसकी, वाइगोत्स्की की बात मैंने पूरी की पूरी बता दी।
तो चलिए तीन प्रकार की भाषाएँ मैंने बता दी कि जो बच्चे होते हैं तीन प्रकार की भाषाएँ इस्तेमाल किया जाते हैं। सबसे पहले दो वर्ष तक सोशल लैंग्वेज होती है, फिर उसके बाद प्राइवेट स्पीच का इस्तेमाल करते हैं तीन वर्ष से लेकर के सात वर्ष की अवस्था तक, और सात वर्ष से लेकर के साइलेंट इनर स्पीच बन जाते हैं, मतलब अंदर ही अंदर वो बात करते हैं मन में, और ये अवस्था सात वर्ष से लेकर के फिर ये चलती रहती है। चलिए अब बात करते हैं, देखिए जो इन्होंने पार्ट बताए थे लर्निंग के यानी डेवलपमेंट के, किसने, वाइगोत्स्की ने, उनकी हम बात कर लेते हैं। तो इन्होंने इस तरीके से बताया कि भाई साहब जो सीखने की प्रक्रिया होती है वो उसमें कुछ इस तरीके का चक्र चला करता है, ओके, जिसमें ये जो पहला पार्ट कहलाता है इसको हम बोलते हैं Z P D. Z P D का मतलब होता है zone of proximal development, zone of proximal development. जैसे कि मान लो आप जो सीख सकते हो, आप जो सीख सकते हो, ओके, आप जो सीख सकते हो, तो एक बच्चे को पता होता है कि मैं क्या सीख सकता हूँ, उसको बोलते हैं जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। जैसे कि मान लो आप साइकिल चलाना सीखना चाहते हो तो आपके अंदर सीखने की इच्छा तो है, अब साइकिल चलाने के सीखने के लिए आपको दो चीज़ों की आवश्यकता होती है। नंबर वन, एक होती है स्कैफ फोल्डिंग। स्कैफ फोल्डिंग का मतलब जो होता है मदद, स्कैफ फोल्डिंग का मतलब मतलब क्या होता है, मदद। और स्कैफ फोल्डिंग आपको देगा कौन, जो आपसे ज़्यादा नॉलेजेबल होगा, ओके। तो इसको बोलते हैं more knowledgeable other, M K O, more knowledgeable other. तो स्कैफ फोल्डिंग और जेड पी डी और ये तीनों मिल करके, इसको थोड़ा सा मेरे को ऊपर बनाना था, गड़बड़ बन गया, चलो कोई बात नहीं, दोबारा बना देता हूँ, ये लो, ये तो ये जो एरिया है इसमें बच्चा सीख लेता है। किस तरीके से सीखता है, जैसे मान लो कि कोई बच्चा साइकिल चलाना सीखना चाहता है तो उसे किसकी ज़रूरत होगी, मोर नॉलेजेबल अदर की होगी। अब स्कैफ फोल्डिंग का मतलब क्या होता है, एक तरीके का हल्का सा पुश करना और पुश के बाद अलग कर देना, ओके। और जैसे ही बच्चे को पुश करके अलग, स्कैफ फोल्डिंग मतलब थोड़े समय तक के लिए उसकी मदद जारी रहेगी, उसके बाद वो चीज़ क्या हो जाती है, अलग हो जाती है, ओके। तो इसको बाहरी मदद बोलते हैं। तो ये स्कैफ फोल्डिंग है। और स्कैफ फोल्डिंग कौन कराएगा भाई साहब, बाहर वाला कराएगा, ओके। तो वाइगोत्स्की इस तरीके की बात करते हैं। अब देखिए इसमें समाजवाद इंक्लूड है, कैसे सोशल, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट की थ्योरी कैसे इंक्लूड है यहाँ पे। देखिए जो मोर नॉलेजेबल अदर आएगा वो एक तरीके का छोटा सा समाज बन जाएगा उसके लिए, मतलब चाहे वो टीचर हो, टीचर क्या करेगा उसके लिए मदद करेगा, ओके, उसको असिस्ट करेगा, उसको देखेगा वो कैसे काम कर रहा है। तो ये वाइगोत्स्की की थ्योरी है, ओके, जेड पी डी इसको बोलते हैं, है ना, zone of zone of proximal proximal development. और ये स्कैफ फोल्डिंग यानी कि इसको scaffolding, S C A double F, okay, scaffolding. और ये क्या है, M K O, more knowledgeable other. तो स्कैफ फोल्डिंग याद रखिएगा हमेशा नहीं रहती है, जैसे कि आपने करियर बच्चा बैठा हुआ उसको आपने धक्का दिया और फिर वो थोड़ा थोड़ा चलता गया, ओके, अपने से चलाता गया साइकिल, तो इसको बोलते हैं अपन स्कैफ फोल्डिंग। तो ये थोड़ी थ्योरी अभी तो बहुत बड़ी है, मगर अभी के लिए मैं इतना ही करूँगा क्योंकि अपन शॉर्ट में वीडियो यहाँ पे निपटा रहे हैं। चलिए अब बात करते हैं Kohlberg की थ्योरी की। तो Kohlberg ने Kohlberg की थ्योरी में आपको याद होगा कौन सा वाला, Kohlberg ने किस जानवर का एक्सपेरिमेंट किया था, चिंपांजी का, ओके, याद है ना, Kohlberg ने किसका एक्सपेरिमेंट किया था, चिंपांजी का, यस।
ठीक है, तो Kohlberg का एक्सपेरिमेंट किसका था? चिंपैंजी का, पावलोव का कुत्ता था, है ना, और पावलोव का कुत्ता था। थार्नडाइक ने किसने किया था? बिल्ली पे किया था। थार्नडाइक ने किया था बिल्ली पे। ई थार्नडाइक ने किस पे किया था? बिल्ली ने। पावलोव का कुत्ता, थार्नडाइक की बिल्ली, कोहलर का चिंपैंजी, ठीक है ना। और कबूतर बताना किसका था भाई, आप लोग कमेंट बॉक्स पे बताओ। तो भाई किसकी विकास की बात करी इन्होंने? कहा मोरल डेवलपमेंट की बात करी है, ठीक है ना। इन्होंने किसकी बात करी है? मोरल डेवलपमेंट की। अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि देखिए ये जो Kohlberg थे, इन्होंने जो मोरल डेवलपमेंट की जो एक्सपेरिमेंट किया था पूरा का पूरा किस पे किया था? बॉयज़ पे। किस पे किया था? बॉयज़ पे, मतलब जो पूरे पूरे लड़के थे, तो इस पे <clears throat> पूरे इन लोगों ने बॉयज़ पे डेवलपमेंट किया था। तो इनको, इनकी थ्योरी को जेंडर वाइज थ्योरी कही जाती है। क्या कही जाती है? जेंडर वाइज, मतलब एक तरीके से भेदभाव करते हैं ये जेंडर को लेकर के। तो नैतिकता की बात तो की है इन्होंने, नैतिक विकास सिद्धांत की बात की है, ओके, मतलब कि बट कैसी इनकी थ्योरी थी? Gender biased theory, okay, gender biased theory. तो इनकी जो थ्योरी थी वो जेंडर बायस्ड थ्योरी थी, मतलब कि, और जेंडर बायस्ड थ्योरी किसने कहा था? एक महिला साइकोलॉजिस्ट थी जिनका नाम था केरल, क्या नाम था? Carol Gilligan, Carol Gilligan, Carol Gilligan. तो कैरल गिलिगन ने इनकी जो थ्योरी थी इसको जेंडर बायस्ड थ्योरी कहा था कि भाई साहब आप भेदभाव करते हो, ठीक है ना। कैरल गिलिगन की थ्योरी थी जेंडर बायस्ड थ्योरी। चलिए तो <clears throat> yes, तो कैरल गिलिगन की भी बात कर ली है। तो किसकी बात करते हैं? मॉरलिटी की। अब देखिए आपने यहाँ पे, यहाँ पे इनकी जो मॉरलिटी में रीजनिंग लगाई कौन सी इन्होंने, मतलब इन्होंने जो तर्क लगाए अपने सिद्धांतों को बनाने के लिए या प्रस्तुत करने के लिए, तो इनकी जो रीजनिंग थी वो थी moral reasoning, okay, moral reasoning, yes. तो इन्होंने कहा बच्चों का विकास का सिद्धांत जो है नैतिकता का, उसका आधार क्या होता है? नैतिकता हुआ करती है। चलिए तो अभी के लिए इतना ही मैं कराऊंगा क्योंकि समय हो गया है दूसरे क्लासेस का, और अगली क्लास में मैं फिर इस तरीके का वीडियो लेकर के आऊँगा। ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए आपको इस तरीके की क्लासेस कैसी लगती हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।